इस वक्त पूरा हिंदुस्तान कोरोना से जंग लड़ रहा है। इसमें अजीम प्रेम जी का विप्रो ग्रुप कोरोना से जंग के लिए 1125 करोड रुपए खर्च करेगा। साथ ही अजीम प्रेम जी फाउंडेशन के परुपकार पर खर्च होने वाली राशी भी इसमें शामिल नहीं होगी। विप्रो ग्रुप 1125 करोड रुपए की रकम को कोरोना प्रभावित इलाकों में मानवी साहिता में खर्च करेगा। साथ ही स्वास्ते सुवधाएं भी बढ़ाने पर ये रकम खर्च होगी। इस मदद के लिए विप्रो ग्रुप ने 1600 कमचारियों की एक टीम भी बनाई है जो अलाकों में जाकर लोगों को मदद पहुचाएगी। कोरोना से जंग सब मिलकर ही लड़ सकते हैं। इस जंग में हर व्यक्त की भागेदारी जरूरी है। यही वज़ा है कि बड़े-बड़े उद्योप पती कोरोना से लड़ने के लिए दान कर रहे हैं। टाटा संस और टाटा ग्रूप ने 500 करोड़ रुपए पियम फंड में दान किये हैं। विलाइंस इंडोस्ट्रीज ने 500 करोड़ रुपए का दान दिया है। पेटियम ने भी 500 करोड़ रुपए का दान दिया है। लक्षमी निवासमितल ने 100 करोड़ रुपए दान दिये अजीम प्रेम जी दुनिया में पांच में सबसे ज़्यादा दान करने वाले एक शक्स है अजीम प्रेम जी अपनी संपत्ति का सरस्ट फीस्थी हिस्सा दान कर चुके है अजीम प्रेम जी अब तक कुल 22,750 करोड रुपे की संपत्ति दान कर चुके है अजीम प्रेम जी की गिंती आज बिल गेट्स, जॉर्ज सोरोस और वारन बफिर जैसे दुनिया के उन नामचीन लोगों में होती है जिनों ने समाज का ल्यार की कारियों के लिए बड़े रकमदान की है आज कोरोना से जंग लड़ने के लिए अजीम प्रेम जी जैसे लोगों की सक्त जरूरत है कोरोना को हराने के लिए उद्योग पतियों को एक साथ आना होगा सरकार और आम लोगों की हर संबब मदद करनी हो कोरोना जंग एक जुटकर ही जीती जा सकती है